उत्तरप्रदेश के मिर्जापुर जिले में स्थित चुनार में बनी प्लास्टर और पैरिस की बनी मुर्थिया हजारों परिवारों के लिए जिविको पारजन का माध्यम बना है चुनार की मुर्थि देश भर में प्रसिद्ध है दिपावली के पहले सही लक्षमे गणेश के मुर्थियों की खरिदारी शुरू हो जाती है विबिन प्रदेशों के साथ ही नेपाल तक यहा की मुर्थियों की मांग है पिड़ी दर्पिड़ी व्यापारी कारुबार करते आ रहे है चुनार की मुर्थि देश के साथ ही पढ़ों सी देश में भी काफी ब्रीय है प्लासर ओफ पैरिस से बनी आकरशक मुर्तियों की मांग को पूरा करने के लिए कारीगरों को अथक मेहनत करनी पड़ती है 11 मात तक कठीन मेहनत कर मुर्तियों को भव्य सवरूप देने के लिए कारीगर लगे रहते है दिपावली पर्व की तैयारी पर्व के बीतने के बाद ही शुरू हो जाती है 11 मैने की मेहनत का फल दिपावली आने पर मिलता है सावधान इसे मुर्तियों को आकार देने के बाद उसमें रंग भनने का काम किया जाता है बदलते दोर में मिट्टी की जगह प्लासर ओफ पैरिस से आकरशक मुर्तिया बनाई जा रही है दिपावली पर्व पर व्यापारियों को उनकी महनत का फल मिलता है गनेश लक्ष्मी की मुर्ति के साथ ही तमाम तरह की आकरशक पॉड्स बनाए जाते है चुनार घुमने के दोरान आकरशक मुर्तियों पर नजर पढ़ने के बाद युवक ने अपने इलाके में दुकान ही खोल लिया पहली दिपावली पर उसे अच्छे हामदनी की आस है बनाने के लिए तुनार का यह परमपरिक उद्योग है पहले आप लाल मिठी का काम होता था जो गंगा जी से नदी से और पूखरो से नीकालकर के कुमार लोग बनाते थे अब वो दीरे-दीरे आदुनिक यूग में बंद हो गया बहुत नाम मात्रका हुआ उसके बाद यह काम यहां पर यह भी सारे कार्ज़गर प्लास्टर आप पेरिस के मूर्ति बनाने के लिए यहां पर अपना कनवर्ट हो गए और साल भर ये मूर्तिया बनाते हैं गलेश लच्वी, दुर्गा जी, हन्मान जी, संकर जी, अन्य जो भी धार्मिक मूर्तियां हैं यहां पर बनती हैं और पूरे मतलब भारत में आतम ये इसकी सप्लाई होता है और ये एक महिने, ग्यारा महिना ये बनाते हैं और एक महिने के अंदर ये मूर्तिया सारी दिपावली तक बिग जाती हैं